नमस्कार बहुत स्वागत है आपका जोतिश दिशास सत्यकी रामे आपके साथ जुड़ गया आपका एश्टो फ्रेंड संतो संतोशी दिनांक तीन फरवरी आज का दिन बनारस वालों के नाम है बनारस में अगर आप हमसे मिलना चाहते हैं तो आपके पास एक बड़ा मौका है बनारस में आप मुलाकात कर सकते हैं और मिल करके अपने कुंडली के विशे में अपने भागी के विशे में सब कुछ पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं जन्वान को दिखाने के लिए आपको कार्याले के दिए गए नंबर 9354619250 या 9910291850 पर तुरंत वर्टसप करना है और कुन्डरी दिखा लेना है आईए सुर्वात करते हैं बाज के जोतिश दिशागा सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग माग महाश्चुक्ल पक्षत्र योदशीति थी है आज प्रदोश भी है चंद्रमा आज मिथोन राशी में रहेंगे और नक्षत्र रहेगा पुनरवशु योग रहेगा विश्कम्भ तदनुसार दिनांक तीन फरवरी दिन शुक्रवार राहुकाल का समय नोट कर लिजेगा शुक्रवार को सुबह 10.59 से 12 और गुलिककाल का समय नोट कर लिजेगा शुक्रवार का सुबह 7.59 से 9 राहुकाल में नए और शुवकाम सास्त्रों मना करते हैं लेकिन गुलिक काल आपके लिए कंसीडर कराता है तो गुलिक काल में आप नए और शुवकाम कर सकते हैं मेशे लेकर मीन तक अब आए जानते हैं आज की दिब्व भविश्य वाणी मेशराशी शिक्षा में आज कुछ अथक परिश्रम करना पड़ेगा पढ़ाई को लेकर के आप जितना मजबूत रहेंगे उतना ही बहतर है ब्यापार अच्छा चलेगा बिजनस में लाब के आउसर बनेंगे पढ़ाई के बाद बिजनस धन को लेकर के आज आगे बढ़ जाएगा प्राइवेर्ट सेक्टर आपके लिए भारी पढ़ रहा है प्राइवेर्ट सेक्टर को लेकर के आपको सजग रहने की आवश्यक्ता है सरकारी छेत्र की स्थेते में सुधार हो रहा है कदम दरकदम आप आगे बढ़ रहे हैं दामपत्य जीवन बहुत अच्छा है पत्नी के साथ अच्छा समय बीत रहा है सपोर्ट भी मिल रहा एक दूसरे को साथ देंगे आप लव लाइट में मुश्किलें आ रही हैं यहां पर चिंताएं बढ़ सकती हैं लव लाइव को लेकर सजग रहिएगा स्वास्थ के मामले में आपके लिए आज लिवर आंख और बैक की प्राब्लम हो सकती है क्या प्रियोग करना चाहिए आज मेश राशी वालों को आज भगवान विश्रू का ध्यान करके ना भी पर हल्दी का तिरग लगाना शुब होगा आज पीले रंग की शुबता रहेगी और 65 प्रतिशत का भागी रहेगा ब्रिशव राशी कुछ चिंताएं आपको परिशान करेंगी अचानक से मानसिक तनाव बढ़ सकता है पढ़ाई कम हो पाएगी ब्यापार अच्छा है बिजनस में कुछ बढ़ा कर रहे हैं और यही आपके लिए सब से ज़्यादा सकारात्मक रहेगा प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नए रास्ते खोलेगा मुश्किलों का हल निकलेगा सरकारी छेत्र की स्थति में तनाव बढ़ रहा है दामपत्त जीवन बहुत पतनी का खूब साथ मिलेगा दूसरे को सपोर्ट भी करेंगे लव लाइफ में कई तरह की मानसिक तनाव की स्थति आ सकती है आज सोच समझ कर निरले लीजिए आज का दिन ब्रिशव राश्री वालों को उपाय के तौर पर क्या करना है बताएं कि पहले स्वास्त डाइजे है मिथन राश है बहुत सकरात्मक पक्षाप का रहे आज पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे सिक्षा में किसी तरह का दोश नहीं है ब्यापार अनकूल चल रहा है बिजनस में अवसर अच्छे मिल रहे हैं इन अवसरों का आपको लाब भी मिल रहा है प्राइवेट स्वास्त के मामले में मिथन राशी वालों को आज हड़ी और किड्नी की समस्या हो सकती है प्रियोग क्या करना चाहिए आज अगर आपकी राशी मिथन है कच्चा दूध ले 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 आप अपनी दाहिनी अथेली पर और किसी पौधे की नीचे डाल दें चमच शुबरंग आपके लिए हरा भागी प्रत्षत 50 मिथन राशी के बाद कर्क दिनांक तेन फरवरी शुक पूर्ण है पढ़ाई में कोई दोश नहीं व्यापार अच्छा है बिजनस में अवसर अच्छे मिल रहे हैं प्राइबिट सिक्टर आपके लिए तनाओं से मुक्ति का रास्ता देगा सरकारी छेत्र में उल्जन बढ़ सकती है दामपत्य जीवन अनोखा है आज पतनी का सा करना शुब होगा शुबरंग आपके लिए बादामी भाग्य प्रत्षत तेरपन सेंगराशी आज तनाओ बढ़ रहा है पढ़ाई में कुछ उल्जन रहेगे सिक्षा पूर्ण नहीं हो पाएगी व्यापार अच्छा चलेगा बिजनस में अवसर अच्छे मिलेंगे प्रा स्थति आपके अनुसार है प्राइवेट सेक्टर आपको जितना ब्यहतर कर सकते हैं उतना करें सरकारी छेतर में सुधार लाने का प्रियास करें गौर्न्मेंट सेक्टर आपके लिए अनकूल है दांपत्य जीव ना नूखा है आज पत्नी का साथ रहेगा सपोर्ट भी मिल लव लाइफ में कुछ उल्जन रहेगी आज, विवाह की चर्चा टालने में भलाई, स्वास्त के मामले में देखा जाए तो सिंग राशी वालों को आज डाइजेशन की दिक्कत और कमरदर्द की शिकायत है, प्रियोग के तोर पर सिंग राशी वालों को आज एक गुलाब का पुष्प, शिवलिंग पे अर्पित कर दीजेगा, गुलाबी रंग शुभ है, अठावन प्रतिशित का भाज़े है, कन्या राशी, शिक्षा की स्थती को सुधारने का प्रियास करना होगा, पढ़ाई में आज अपने आप कुछ बढ़ा करेंगे, ब्यापार अच्छा है बिजनस में किसी तरह की रुकावट नहीं है, प्राइवेट सेक्टर में कुछ उल्जन बढ़ सकती है, प्राइवेट सेक्टर को ले करके आपको सजग रहना है, चिंताएं है, सरकारी छेतर में कुछ उल्जनों से बाहर आएंगे आज, काम में मन लगेगा, दांपत्त जी की प्राबलम हो सकती है, प्रियोग क्या करना चाहिए कर आपकी राशी कन्या है, आज कन्या राशी वालों को हल्दी का तिलक कंठ पे लगाना शुब होगा, पीले रंग की शुपता में 56 प्रतिशत का भाग जा है, तुला राशी जिनांक तीन फरवरी, पढ़ाई लेकिन लव लाइफ में कई प्रकार की मुश्किलें आ सकती है, स्वास्त के मामले में तुला राशी वालों को कमरदर्द, घुतना और लीवर की समस्या हो सकती है, प्रियोग के तोर पर आज तुला राशी वालों को किसी जरूरत मंद को मौसमी फल दान करना शुब होगा, स्ट्रेटी रंग शुभ है उन्सर्ट प्रत्षत का भाग्या है बिश्च ग्राशी परिस्थति आपके अनुसार हैं चिंताओं से बाहर निकलेंगे पढ़ाई खूब अच्छी करेंगे ब्यापार में नुकसान हो सकता है बिजनस में कुछ न कुछ उल्जन बढ़ रही है प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा आउसर दे रहा है सरकारी छेत्र की स्थति में सुधार लाने का प्रयास करें दांपत्य जीवन अच्छा है पत्नी और बच्चों की बीच ता मादुर्गा को प्रणाम करके घी का दीपक उनके समक्ष प्रज्वरित करना शुब होगा भूरा रंग शुब है 63 प्रत्षत का भाग्या है धनुराश्य पढ़ाई में पूर्टा स्था की स्थति में लेबल आ रहा है ब्यापार थोड़ा सा प्रत्कूल स्थति पैदा करे पत्नी और बच्चों की वीच दाल में अच्छा बैठेगा लव लाइफ की स्थति को लेकर के थोड़ा सजग रहने की आवश्यक्ता है स्वास्थ के मामले में धनुराश्य वालों को आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है कि क्या प्रयोग करना चाहिए गर आपकी राश दानती रहेगी आज पढ़ाई खोब अच्छी कर रहे हैं ब्यापार अन्कूल रहेगा बिजनस में किसी तरह की दिक्कत नहीं है प्राइबेट सेक्टर आपके लिए आज कुछ बड़े फैसले देगा सरकारी छेत्र की स्थति को सुधारने का प्रयास करें दांपत्त जी अच्छा है पत्नी का साथ रहेगा सपोर्ट मिलेगा मकराशी वालों को लव लाइफ में थोड़ा सोच समझ कर फैसला लेना होगा अगर आप गिराशी मकर है तो आज परियोग के तोर पर हरी सब्जी का दान शुब होगा आस्मानी रंग की शुपता है उन्चास प्रतिश अच्छी नहीं है आज प्राइवेट सिक्टर वालों को सोच समझ कर फैसला लेना होगा यहां पर दिक्कतें बढ़ सकते हैं सरकारी छेत्र में सुधार हो रहा है दामपत्य जीओन अच्छा है बच्चों का साथ रहेगा एक दोस्रे को सपोर्ट भी मिलेगा आज सब्स्व देना शुब होगा स्लेजी रंग की शुबता है चांच्छत प्रतिशत का भाग्या अंत्यम राश्मी सिक्षा पूर्ण है आज पढ़ाई में किसी तरह का दोश्न व्यापारन कूल चल रहा है आउसर अच्छे मिल रहे हैं बड़े मिल रहे हैं प्राइवेट सिक्टर में तनाव बढ़ सकता है सरकारी चेत्र को सुधारने का प्रयास करें दामपत्य जीवन अच्छा रहेगा पत्नी का खूब साथ है इस दोस्रे को सपोर्ट भी कर रहे हैं लव लाइफ की स्थती को सुधारने का प्रयास करना होगा यहां पर दिक्कतें बढ़ सकती है आपके लिए औरेंज भाग्य प्रत्षत सत्तामद 57 तो राश्यों का हाल जान लिया तीन फर्वरी को आपका दिन कैसा बीतेगा मेश से लेकर मीन तक पूरी जानकारी मिल गई है एक जानकारी और दे दे हुलाश्टक महातंत्र अनुष्ठान संपन्न होने जा रहा है गाज प्रिवन को एक अलग उचाई देता है तो आईए शुरुवात करते हैं अब आज का तो आप बुगिंग करा लिजेगा आज का सक्टस्की तीन कच्चे चावल अपने सर से तीन बार वामा वर्थ उतारिए उल्टे हाथ से एंटी क्लॉकवाइज और तीनों बार अपने प्रिय का नाम ले लिजेए आईए अब जानते हैं आज की सक्सेज की तीन कच्चे चावल सर से तीन बार उल्टा वार कर किसी पौधे के नीचे रख दीजे आपके लिए पूरा दिन मंगलकारी होगा चर्चा अब आज के भाग्याक्षर की अब चर्चा तीन फरवरी को पैदा होए लोगों के लिए आज का आयुशमान भव अगर आप तीन फर्वरी को पैदा हुए हैं तो आज दक्षन देशा में तीन बर्गत के पौधे लगा दें और तीन लोगों को भोजन करा दें किसी गउशाला में आज काले तिल का दान करना भी शुब होगा अब बात कर लेते हैं आज के खास प्रियोग जिसकी आज marriage anniversary है किनी दो लोगों को भोजन करा के तीन बच्चों की सिक्षा में मदद करते हैं इतना सा करना है आपके लिए अनोखी शुरुवात अनोखा लाव और दिब्विता आपको तुरंट शुर्ता मिल जाएगे तो भाईया पाँच और छे तारिख को आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं लखनों में अगर आप लखनों में मुलाकात करना चाहते हैं तो आपके पास समय जादा है परसों ही हम लखनों रहेंगे पांच और छे तारिख लखनों अपॉइंट मेंट है बस दिये गए नंबर पर आपको वट्सप करना है और आनद उठाना है धन्यवाद नमस्कार मैं हूँ आपका दोस्त एस्टो फ्रेंड संतोस संतोश अब आप हमें साधना एस्टो पर भी पकड़ सकते हैं जल्दी से सब्सक्राइब कर सकते हैं